Hello friends, myself Dr. Sunil Tanwar, consultant ENT surgeon and rhinoplasty surgeon. Friends, once again I welcome all of you in Nose Care Awareness Program My Nose My Life. दोस्तों, विगत कुछ एपिसोड्स में भी अपन ने nose के रिगार्डिंग काफ़ी जो है nose के विभिन्न पहलुओं पे चर्चा की। आज जो है My Nose My Life में एक जो कॉमन nose की surgery है उसके बारे में डिस्कस करेंगे, वो है rhinoplasty. सो, क्या है rhinoplasty, क्या rhinoplasty के उद्देश्य हैं, किसको rhinoplasty की ज़रूरत है, कौन से rhinoplasty के टाइप है, क्या महत्वपूर्ण चीज़ें हैं जो आप rhinoplasty कराने से पहले आपको जानना ज़रूरी है। सो, इन सब चीज़ों पे दोस्तों आज हम डिस्कस करेंगे। सो, सबसे पहले अपने को ये देखना है कि क्या है rhinoplasty, what is rhinoplasty. Friends, rhinoplasty एक nose जॉब है, एक nose surgery है, nose की प्लास्टिक surgery है, जिसमें जो nose को reshape and resize according to the facial harmony जो है वो किया जाता है। This is the rhinoplasty. Second important thing, what is motto of rhinoplasty, क्या rhinoplasty के उद्देश्य हैं। सो rhinoplasty का उद्देश्य है कि first important thing, just to provide a blockage free nose to the patient. Nose जो है पेशेंट की ब्लॉकेज फ्री होना चाहिए एंड what ever जो भी पेशेंट की जो nose की जो डिफॉर्मिटी होती है उसको करेक्ट करना। So according to the facial profile वो nose की साइज और शेप को सेट करना। This is the motto of rhinoplasty, जो rhinoplasty के उद्देश्य हैं। थर्ड इंपॉर्टेंट थिंग, किस को rhinoplasty की जरूरत है, what is the indication of rhinoplasty. So there are some important indication of the rhinoplasty, like if someone have, किसी का nose फ्लैट nose है, किसी का nose जो है बिल्कुल सैडल nose है, that means nose का जो ऊपर का तिहाई हिस्सा है इसके ऊपर ये जो है डिप्रेशन है, ये जो डिप्रेशन है, या फिर rhinoplasty का सेकंड इंडिकेशन उस nose के ऊपर डोर्सम पे एक उभार निकला हुआ है जिसको हम्प nose कहते हैं। So this is the second indication. Third, overall nose का जो डेविएशन है, nose जो है तिरछा है, विकृत है, जन्मजात किसी विकृति के कारण, जिसको अपन मेडिकल लैंग्वेज में क्रुकड nose बोलते हैं। और थर्ड फोर्थ इंपॉर्टेंट जो इंडिकेशन है rhinoplasty का कि जो nose है पेशेंट का वो ब्रॉड nose हो, ये जो nose है ये ब्रॉड nose हो, नॉर्मल जो nose की जो विड्थ है उससे ब्रॉड हो, या nose जो है ओवर लॉन्ग हो, बड़ा हो, या किसी पेशेंट का जो है टिप की साइज है वो ब्रॉड हो। सो, ये डिफरेंट डिफरेंट rhinoplasty के इंडिकेशन हैं, like saddle nose, flat nose, like hump nose, like crooked nose, like broad nose, like the broad tip और like the droopy tip. These are the common indication. अगर कोई पेशेंट इन सबसे पीड़ित है तो उसको rhinoplasty की ज़रूरत है।
नेक्स्ट इंपॉर्टेंट थिंग कि क्या uh, कौन कौन से rhinoplasty के टाइप हैं, what is the type of the rhinoplasty. दोस्तों rhinoplasty दो टाइप की प्रोसीजर है, उसमें one is the open rhinoplasty, one is the close rhinoplasty. इन दोनों rhinoplasty में the work is the same, जो भी अपने को करना होता है, बट इन ओपन rhinoplasty यहाँ पे एक कोलुमेला पे एक स्मॉल सा इंसिजन पेशेंट को होता है, उससे rhinoplasty सर्जन nose को डिग्लोविंग करके जो भी उसकी डिफॉर्मिटी है उसको करेक्ट किया जाता है। बट इन क्लोज rhinoplasty उसके बाहर यहाँ पे इंसिजन नहीं लगता, वो इनसाइड एंड मेथड से किया जाता है। और सो हार्डली बेसिकली बहुत ज़्यादा ओपन और क्लोज में कोई डिफरेंस नहीं होता, क्योंकि अंदर का इंसिजन दोनों के अंदर सेम ही होता है। So these are the type of rhinoplasty. Next fourth important thing कि what is the procedure, that इस प्रोसीजर में क्या किया जाता है ऐसा। सो rhinoplasty जो सर्जन है, इन rhinoplasty nose को यहाँ एक स्मॉल इंसिजन से इन ओपन rhinoplasty nose को डिग्लोविंग किया जाता है, ओपन किया जाता है, and then we reassess the nose and whatever जो पेशेंट की जो डिफॉर्मिटी होती है सो, उसको करेक्ट किया जाता है। एंड सबसे फर्स्ट जो मोटो होता है, just give the nose blockage free nose to the patient, and जो भी वट एवर उसकी डिफॉर्मिटी होती है, आइदर लाइक हम्प nose हो, लाइक द क्रुकड nose हो, लाइक द फ्लैट nose हो, उसको उसको करेक्ट करके और सारी प्रोसीजर करने के बाद में ये जो प्रोसीजर है अराउंड अराउंड ढाई तीन घंटे की एक प्रोसीजर होती है और अंडर एनास्थीसिया ये प्रोसीजर होती है, पेशेंट को इसमें पता नहीं लगता। प्रोसीजर करने के बाद वापस nose को जो है वो यहाँ पे बहुत माइनर हेयर्स जितने से थ्रेड्स आते हैं, सूचर्स आते हैं। सो फ्रेंड्स, ये जो nose की जो प्रोसीजर करने के बाद में nose के ऊपर एक स्मॉल एक स्प्लिंट लगाया जाता है। सो, वो जो भी अपन ने चेंजेस किए हैं just to protect that changes, वो जो nose के ऊपर जो स्प्लिंट होता है वो कमिंग टेन डेज तक पेशेंट के ऊपर रहता है। Rest everything he can do, वो भी जो भी उसकी रूटीन वर्क है कर सकता है। कुछ प्रिकॉशंस हैं जो पेशेंट को रखनी होती हैं, like heavy exercise like the dumbbell और ये हैवी जिम्स वो नहीं करता। And if a patient is smoker so I think he avoid the smoking coming one month, because these all things are delay the healing, वो जो हीलिंग होती है उसको डिले करते हैं। सो uh, ये uh, uh, जो ऑपरेशन के बाद की जो चीज़ें हैं वो प्रोसीजर के बारे में जानकारी है। एंड लास्ट जो इम्पोर्टेंट चीज़ है वो कौन सी चीज़ें हैं जो आपको rhinoplasty कराने से पूर्व अच्छे से जान लेना चाहिए। द फर्स्ट थिंग, अगर आपको rhinoplasty करानी है so you are a primarily motivated patient, यानी आपको खुद को लगना चाहिए कि मेरे nose को ये डिफॉर्मिटी है। नेवर गो कि लाइक एवरीवन आस्क लाइक सबको, सब लोग कहते हैं कि मेरे नाक में ये प्रॉब्लम है, आपका नाक ऐसा होना चाहिए, आपका नाक ऐसा नहीं चाहिए। This is not important thing. आपको खुद को लगना चाहिए, आपको आपके मन से है कि मेरा nose ऐसा है, मेरे nose में ये डिफॉर्मिटी है, सो ये डिफॉर्मिटी uh, मेरी करेक्ट होनी चाहिए। तो you are a primarily motivated persons, ठीक है, not secondary motivated. So rhinoplasty के चुनाव के पहले ये सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है। एंड सेकेंड इंपॉर्टेंट चीज़ कि जो rhinoplasty जो प्रोसीजर है उसमें nose को जो uh, अपना जो फेस है उसके हारमोनी के अकॉर्डिंग रीशेप एंड रिसाइज किया जाता है, ना कि uh, किसी सेलिब्रिटी या किसी और के दूसरे के जैसा nose अपने को बनाना होता है। Because like someone ask then उस सेलिब्रिटी के जैसा मेरा को nose चाहिए, तो वो nose उसके फेस के लिए बना होता है। सो, किसी की हूबहू किसी की दूसरे की जो है nose बनाना वो इम्पोर्टेंट नहीं है, आपके फेस के अकॉर्डिंग उस nose को रीशेप एंड रिसाइज किया जाता है। थर्ड इंपॉर्टेंट थिंग, rhinoplasty आप कराने से पहले उपयुक्त सर्जन का चुनाव, बिकॉज nose surgery जो अपने आप में इट्स ए वेरी कॉम्प्लिकेटेड, जितनी भी कॉस्मेटिक surgery हैं rhinoplasty is a more complicated surgery. The reason because over nose, जो अपना nose है that have the endless anatomic variation, इसमें बहुत सारे चेंजेस होते हैं। एंड सेकेंड इंपॉर्टेंट थिंग कि ये जो nose है इस surgery में, this surgery need the form and the function of the nose. That means कि आपका जो nose है उसका जो अपने को शेप है, उसका जो फॉर्म है वो भी अच्छा होना चाहिए एंड देन फंक्शन हो। कितना भी सुंदर नाक हो, अगर उससे सांस नहीं आता तो कोई मतलब नहीं है। अगर सांस अच्छा आ रहा है but according to your facial profile नहीं है तो भी अच्छा नहीं है। So this make the more complicated because he need this surgery need the form and function. And the third important thing that जो आप rhinoplasty सर्जन है जो करने वाला है, because I am a rhinoplasty surgeon but my result match with your mind thinking, कि जो आपने अपने nose के बारे में सोच रखा है उसके हिसाब से मेरे, आपकी थॉट के हिसाब से मेरे को काम करके आपको रिजल्ट देने। So these all things make it more complicated surgery. Okay, so इसलिए जो सर्जन का चुनाव है इसमें वो बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है। जहाँ पे भी आप surgery करा रहे हैं उस सर्जन के बारे में ये देखिए कि उसको क्या एक्रेडिटेशन है, उसको कितना एक्सपीरियंस है, ठीक है ना। उसका इंटरनेट पे भी देखिए, उसके पहले प्रीवियस रिजल्ट भी देखिए, क्योंकि बहुत बार क्या होता है कि जो हमारे पास जो केसेज आते हैं वो प्रीवियस ऑपरेटेड केस होते हैं, उसको करने में देन मोर कॉम्प्लिकेटेड, ठीक है ना। सो अगर एक ही बार में अगर उसको किया जाता है तो that is more useful. So friends, these are the important things regarding the rhinoplasty. Uh, आपको if you need the more information about the rhinoplasty, you can log in my Facebook page and the website, uh, w w w dot naksh rhinoplasty dot com or jaipur doorbeen hospital dot com. Thank you.